Hello friends and welcome back to my channel. जैसे कि दिवाली बहुत ही पास है, लेके आई हूँ आज ऐसे अमेजिंग आइडिया जिससे आप घर सजा सकते हैं, वो भी बिना कोई खर्चे के। तो इसके लिए हम प्लास्टिक का डब्बा ले लेंगे इस तरह से, जो भी डिस्पोजेबल प्लास्टिक का कंटेनर हो वो ले लीजिए और इस तरह से सर्कल बना दीजिए और आप काट ले इस प्लास्टिक को। आप यूज़ कर सकते हैं कोई भी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल या इस तरह का कोई डब्बा हो वो प्लास्टिक ले ले। आप स्क्वायर में कट करें या सर्कल में, जैसे भी आप चाहें वैसे करें, बिना खर्च के। फ्रेंड्स आज मैं आपको डेकोरेशन आइडिया बताऊंगी और घंटों तक आपके दिए जलेंगे दिवाली में, गारंटी है। तो इस तरह से आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ देखिए इस तरह से मैंने सर्कल कट कर लिया है। आपको जो कन्वीनियंट लगे वैसे शेप आप कट कर सकते हैं। सर्कल अच्छे लगते हैं इसलिए मैंने सर्कल यहाँ कट कर लिया है। तो देखिए मैंने यहाँ ढेर सारे सर्कल कट कर लिए हैं इस तरह से प्लास्टिक के। अगर आपके पास प्लास्टिक नहीं है तो आप फॉइल भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आधा फोल्ड करने के बाद आपको छोटा सा बीच में छेद करना है। ये देखिए एकदम छोटा सा, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। देखिए आधा फोल्ड कीजिए और इस तरह से कैंची की हेल्प से दो साइड स्लिट लगा दीजिए और एकदम छोटा सा यहाँ एक होल बना लीजिए। ये देखिए इस तरह से। तो आप फॉइल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, या प्लास्टिक का ले लीजिए। इस तरह से कोई भी चीज़, प्लास्टिक तो होता ही है हमारे घर पे, तो बहुत बड़े आसानी से फ्लोटिंग दिया का जो ट्रिक है वो यहाँ हम बना रहे हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ कट कर लिया है। अब मैं यहाँ कॉटन की ये बत्ती ले लूँगी। ये रोल मिलता है, अगर आपके पास नहीं है तो दोनों हथेलियों के बीच में रुई को डाल के आप उसको रोल कर ले तो इस तरह की बत्ती बन जाएगी। फिर हमने जो प्लास्टिक काटा है ना, बीच में होल किया है, उसमें हम ये इंसर्ट कर लेंगे। तो आप समझ गए कि हम यहाँ क्या बना रहे हैं। इस तरह से हमें इसमें डाल लेना है और हमारे फ्लोटिंग दिया का बेस रेडी है फ्रेंड्स। ये देखिए। और आज जो डीआईवाई बताने वाली हूँ ना, कमाल के डीआईवाई है। तो ये जो है दूसरी बत्ती, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास वैसे नहीं है तो ये भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन दोनों में से हम कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले डीआईवाई के लिए कप ले लेंगे। कांच का कप हो या कांच का ग्लास हो वो ले ले। और इस तरह से आपके पास कोई ब्रेसलेट हो, कोई नेकलेस हो आपका, तो वो आप डाल दें इसके अंदर। बहुत ही अच्छा आ, मैं आपको डीआईवाई बता रही हूँ। ये देखिए, और घबराइएगा नहीं, ये आप बाद में फिर से रीयूज़ कर सकते हैं, कोई ख़राब नहीं होगा। पानी डाल दीजिए इस तरह से। देखिए एकदम से थ्री डी लुक आ रहा है, कितना ब्यूटीफुल लगेगा ये, आप देखते जाइए। फिर इसके अंदर हम डाल देंगे कुकिंग ऑयल। जो भी ऑयल आप यूज़ करते हैं कुकिंग में वो डाल दीजिए। और जो हमने बत्ती बनाई थी ना, वो आप इसके ऊपर डाल दें। देखिए फ्लोट हो रहा है, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है अभी से। अभी तो हमने इसे जलाया भी नहीं है। तो जो भी नेकलेस है या आपके पास ब्रेसलेट है कुछ अच्छा सा, वो आप इस तरह से पानी में डाल ले, बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। चलिए दूसरा डीआईवाई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ये बेकिंग प्लेट ले ली है। आपके पास कांच का कोई इस तरह से बोल हो वो ले लीजिए। और ये लेस है मेरे पास, तो ये मैं लगा लूँगी इस तरह से ग्लू के हेल्प से। आपके पास कोई दुपट्टा का लेस है या कुछ भी मोतियों का कुछ है तो वो भी आप यहाँ स्टिक कर सकते हैं। आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल है उससे ही आप घर सजाए, बाहर से क्यों लाना। ये सारी चीज़ें आप इस तरह से यूज़ करेंगे, बाद में दिवाली होने के बाद आप इसे निकाल भी सकते हैं और फिर से रीयूज़ कर सकते हैं। इसमें मैं डाल दूंगी पानी और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ ये ग्लास कलर्स। अगर आपके पास ग्लास कलर नहीं है तो कुकिंग के लिए जो यूज़ होता है फूड कलर, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। Poster colour, acrylic colour, water colour, कोई भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। मेरे को थोड़ा डार्क चाहिए तो मैं इस तरह से करूँगी। ब्लू कलर बनाना चाहती हूँ मैं यहाँ, ये देखिए एकदम स्विमिंग पूल टाइप पानी लग रहा है ना ये, तो इस तरह से मैंने कर लिया है। अब मैं यहाँ लूँगी फोम फ्लावर्स। आप जानते ही हैं मेरे आर्टी क्राफ्टी चैनल पे मैं ये सारी चीज़ों का यूज़ करती हूँ। तो फोम फ्लावर्स मैंने इसलिए लिए हैं रेड कलर के, क्योंकि ब्लू कलर का पानी है उसके ऊपर रेड कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरह से डाल देंगे फोम फ्लावर्स। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। ऑयल डाल देंगे इस तरह से और जो हमने विक्स बनाई थी कॉटन की फ्लोटिंग वाली वो इसमें डाल देंगे। तो एक नहीं डालूंगी, दो नहीं डालूंगी, ढेर सारे आप इसमें दिए लगा सकते हैं इस तरह से। डाइनिंग टेबल पे एकदम परफेक्ट लगता है ये। चलिए अगला DIY के लिए फ्रेंड्स यहाँ ले लूँगी ग्लास और हमें चाहिए लेमन। जी हाँ फ्रेंड्स, लेमन के स्लाइसेस चाहिए, काट लेते हैं। ये देख ले स्लाइसेस कर लिए हैं और इस तरह से आप इसमें डाल दीजिए ग्लास। ये वाला DIY है ना, बहुत ही बढ़िया वाला DIY है। कभी भी आप ये बना के रख सकते हैं, गेस्ट आ रहे हैं तभी भी आप ये रेडी कर सकते हैं। इसकी जो स्मेल आती है ना बहुत ही बढ़िया वाली आती है। तो इस तरह से आप लेमन को स्लाइस कर ले, पानी डाल दें और वही ऑयल डाल दें और ऊपर से विक लगा ले इस तरह से। ये जो हमने बनाया था ना वो आप रख लें। और जब आप ये लगाते हैं तो ऊपर की तरफ भी थोड़ा सा ऑयल ज़रूर लगा दें ताकि ये फट से जल जाए। तो ये देखिए इस तरह से आप इसको रख लें। ये बहुत ही बढ़िया DIY है और इसको जलाने के बाद इसमें से फ्रेगनेंस भी आएगी। बहुत ही लो कॉस्ट यानी कि नो कॉस्ट DIY है ये फ्रेंड्स, क्योंकि घर की चीज़ें ही हम यूज़ कर रहे हैं। चलिए अगली DIY के लिए हम ले लेंगे यहाँ टी पॉट। आपके पास कुछ ऐसा है टी पॉट तो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं लगाऊंगी स्टोन्स और डरिए मत, इस पे से ग्लू भी निकल जाएगा, स्टोन्स भी निकल जाएगा और फिर से आप सारी चीज़ों को रीयूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं इस तरह से इसको प्लेन नहीं छोड़ना चाहती हूँ और दिवाली है, थोड़ा कलरफुल थोड़ा शाइनी चीज़ें होनी चाहिए। तो इस तरह से मैं यहाँ ब्लू कलर के स्टोन्स लगा रही हूँ। अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप वाटर कलर से सिर्फ एक डॉट भी लगा सकते हैं, वो भी बढ़िया लगते हैं। अलग अलग कलर के डॉट लगा दीजिए, वो भी बड़े सुंदर लगते हैं। बिंदी भी लगा सकते हैं आप यहाँ। तो बहुत सारी वैरायटीज से आप डेकोरेशन कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ सब स्टिक कर लिया।
ये जो सारे DIY है ना फ्रेंड्स, सारे आप लास्ट मिनट पे भी कर सकते हैं। इसमें कोई आपको स्पेशल टाइम निकालने की ज़रूरत नहीं है। दो से तीन मिनट में ये इतने ब्यूटीफुल DIY रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ मैं आप पानी डाल दूंगी इस तरह से। पानी भी आपको पूरा नहीं भरना है, थोड़ा सा ही भरना है इस तरह से। और अगर आपने मेरा आर्टी क्राफ्टी चैनल नहीं देखा है, उसमें मैंने ढेरों Diwali decoration ideas बताए हैं, वेस्ट में से भी बताए हैं, पुराने मिट्टी के बर्तन को फेंकने से पहले भी सोच लीजिएगा, तोरण बताया है मैंने वायर से, तो ज़रूर वो चैनल को भी विजिट करिएगा फ्रेंड्स। इसमें मैंने डाल दिए हैं पेबल्स। अगर आपके पास पेबल्स नहीं है तो आप आर्टिफिशियल फ्लावर डाल सकते हैं, फ्रेश फ्लावर डाल सकते हैं, मोतियाँ डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं इसके अंदर। और तेल डाल के मैंने लगा दिया, DIY कंप्लीट है। चलिए सबको जला लेते हैं। और ये देखिए लाइट्स ऑफ, ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। ये सब DIY सिर्फ एक लेडी ही सोच सकती है, बिल्कुल भी इसमें खर्चा नहीं है, घर की चीज़ों से ही हमने बनाया है और घंटों ये दिए जलने वाले हैं सच में, और रात में ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं। चलिए दूसरा भी DIY देख लेते हैं। ये मेरा फेवरेट है, ये डाइनिंग टेबल पे आप लगा सकते हैं या आप आपके सेंटर टेबल पे इस तरह से रख सकते हैं। इसमें और भी ज़्यादा फ्लावर्स आप ऐड कर सकते हैं, फ्रेश फ्लावर्स भी ऐड कर सकते हैं। देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। फ्लोटिंग दिया मेरा फेवरेट है दिवाली के इस पे। तो इस त्यौहार में ढेर सारे दिए जलाइए और लक्ष्मी माता के आगमन की पूरी तैयारी कर लीजिए। देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। कुछ भी कांच का हो सब किचन में जाइए, लेके आइए और फटाफट से DIY बना दीजिए। ये देखिए, चलिए टी पॉट वाला भी लाइट कर लेते हैं। तो ये टी पॉट में भी मैंने लाइट कर लिया है। ये देखिए लाइट्स ऑफ करके बता देती हूँ अब आपको। ये देखिए सीक्वेंस कितने अच्छे लग रहे हैं, अंदर पेबल्स भी अच्छे लग रहे हैं। लाइट्स ऑफ कर दिया है, अंदर दिया है, इसमें भी आप दो तीन दिए रख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए मुझे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है और हर चीज़ हम रीयूज़ कर सकते हैं, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। तो इस तरह से ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। चलिए लेमन वाला भी लाइट कर लिया है मैंने। इसकी खासियत ये है कि इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आएगी, बहुत ही आ, अच्छा सा ये DIY है फ्रेंड्स, कभी भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो इनमें से फ्रेंड्स कौन सा DIY आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। और ढेरों आइडिया अगर आपको चाहिए तो विजिट कीजिए मेरे Arty's corner and Arty and crafty channel, दोनों चैनल पे आपको ढेरों आइडिया मिलेंगे। और मुझे ज़रूर कमेंट करें कौन सा आइडिया आपको कैसा लगा। और भी वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट करें। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.